हेलो, नमस्कार, मैं प्रमोद स्वागत करता हूं आपका TARGET with alok के इस प्लेटफॉर्म पर। तो शुरुआत हो चुकी है केवीएस की और केवीएस पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी परीक्षा में शामिल होने जा रहे आप सभी स्टूडेंट का मैं अपनी तरफ से स्वागत करता हूं और आपको अग्रिम शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। प्रारंभ आज जो होगा, हम अपनी श्रृंखला का प्रारंभ करने चल रहे हैं, जो कि पेडागॉजी के नाम से, ये नाम तो बदल दिया गया 18 के बाद जो नया विज्ञापन आया इसमें बहुत सारे परिवर्तन कर दिए गए हैं। उन परिवर्तनों के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो जो हमारा टॉपिक आता है उसमें से कौन-कौन से मुद्दे हैं जिसकी चर्चा हम लोग प्रारंभिक समय में करना प्रारंभ कर देंगे। तो एक बार जिस पाठ्यक्रम को आपने यूट्यूब पर देखा है, यूट्यूब पर जो चर्चा परिचर्चा की गई है पाठ्यक्रम को लेकर के खास तौर पर, पहले तो उस पाठ्यक्रम को मैं थोड़ा सा अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो टॉपिक मैं शुरू करने चल रहा हूं उससे मैं आपको कनेक्ट कर लेता हूं। जब बात आती है पाठ्यक्रम में तो पहला टॉपिक आपका, जैसा कि आपने यूट्यूब पर भी इसका डिटेल इसकी व्याख्या आपने देखा है, तो जब पार्ट थ्री में आप आते हैं, अच्छा सिलेबस तो सेम है, टीजीटी का भी वही है, पीजीटी का भी वही है और आपके पीआरटी का भी सेम वही है। बहुत सावधानी से केयरफुल होकर के आपको सुनने की जरूरत है, क्योंकि ये पहली क्लास है और ये पहली क्लास आपको पूरी अवधारणा को समझा देगी, आपके तैयारी की पूरी योजना को सेट कर देगी। अगर आप बात करें पार्ट थ्री शुरुआत होती है हमारे सब्जेक्ट की, यानी कि perspective on education and leadership, ये जो 60 नंबर का है, हालांकि ये 60 नंबर आपका आ, हर जगह 60 नंबर नहीं है, 60 नंबर एक ही जगह पर है, उसके बाद ये नंबर आ जाता है 40-40 का, और ये 60 नंबर कहाँ पर है देखिए पीआरटी में है, ठीक है। तो पीआरटी में 60 नंबर आपसे पूछा जाएगा, बाकी टीजीटी और पीजीटी में 40-40 नंबर का हो जाएगा। अब आप कहेंगे कि गुरुजी टॉपिक में क्या डिफरेंट होता है, तो क्या टॉपिक में कोई डिफरेंट नहीं होता है, इसकी चर्चा हम ऑलरेडी कर रखे हैं यूट्यूब पर, तो टॉपिक में नहीं चेंज होगा, बस सिर्फ और सिर्फ जो पार्ट ऑफ है, जैसे ये पहला पार्ट है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, तो जो नंबर पूछे जाते हैं ना, यहाँ पर पीआरटी में टॉपिक से कितने नंबर पूछे जाएंगे इसकी व्याख्या इसने नहीं किया है कहीं पर भी, कि जैसे अंडरस्टैंडिंग द लर्नर से कितना क्वेश्चन पूछेगा। बट टीजीटी पीजीटी की बात करें तो टीजीटी पीजीटी में किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जाने हैं इसको बाकायदा उसने दे रखा है। और केवीएस के डिटेल नोटिफिकेशन को अगर आप पढ़िएगा तो आपको डिटेल नोटिफिकेशन में एक चीज स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है कि जो पाठ्यक्रम आयोग के द्वारा दिया जा रहा है, आपका जहां से जो टॉपिक लिखा जा रहा है, जितने प्रश्न पूछने के लिए कह रहा है उतना ही पूछा जाएगा। ये बाकायदे डिटेल लिखा हुआ है, उसने नोटिफिकेशन में लिख रखा है कि आपको क्या पढ़ना है, कि जो आपका पाठ्यक्रम दिया हुआ है आपको वही पढ़ना है और उससे कितना क्वेश्चन आना है उतना ही पूछा जाएगा। तो ये एक मामला पहले से उसने क्लियर कर रखा है भाई कि आपकी तैयारी को कोई डिस्टर्बेंस ना हो।
पीआरटी की बात करें तो पीआरटी में सिर्फ इसने पार्ट थ्री में perspective on education and leadership में केवल 60 मार्क इसने दे रखा है, बाकी टॉपिक वाइज कितने पूछेगा कहां से, इस बात को उसने खुला रखा है। तो इसका मतलब है कि यहां से पूरे पाठ्यक्रम से वो जहां से उसकी इच्छा होगी वो क्वेश्चन उठाएगा और जितनी इच्छा होगी उतने क्वेश्चन उठाएगा। लेकिन ऐसी कंडीशन टीजीटी पीजीटी में नहीं है। तो इसका मतलब है कि आप सभी विद्यार्थी जो टीजीटी पीजीटी के लिए पढ़ेंगे, आप अपने टॉपिक को फोकस करेंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग कि आपके अंडरस्टैंडिंग द लर्नर से कितना क्वेश्चन दे रख दे, देने के लिए बोला है और सेकंड टॉपिक से कितने क्वेश्चन यानी कि अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग मेथड से कितने क्वेश्चन देने के लिए पूछा है। तो जो टीजीटी पीजीटी के विद्यार्थी होंगे वो सिर्फ उतनी ही बातों पर फोकस करेंगे कि आपके उतने सवाल आएंगे, चार सवाल छह सवाल जितने भी सवाल देने के लिए कह रहा है उतने ही सवाल पर आप फोकस करिएगा। बट पीआरटी की तैयारी करने वालों को टोटल टॉपिक पर बराबर का नजर रखना होगा, यानी कि सावधानी से एक एक नंबर आपके सिलेक्शन के लिए महत्वपूर्ण होगा। यहां पर शुरुआत हम करने चल रहे हैं अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, आपके टॉपिक की चर्चा हम करना शुरू कर रहे हैं। आज की क्लास ये डेमो क्लास होगी आपकी। तो अंडरस्टैंडिंग द लर्नर ये पूरा टॉपिक दोनों परीक्षाओं में टीजीटी पीजीटी में पंद्रह अंक का है, तो कमोबेश यहां पर भी मैं पंद्रह से बीस नंबर इसको मान करके ही चलता हूं। इसमें क्या-क्या पढ़ लेना है, तो Concept Of Growth आपको पढ़ना है, यानी कि वृद्धि के अवधारणा पढ़ना होगा, म्यूचुरेशन पढ़ना होगा यानी कि परिपक्वता और विकास को पढ़ना होगा, प्रिंसिपल एंड डिबेट्स डेवलपमेंट पढ़ना होगा और इसके अलावा डेवलपमेंटल टास्क एंड चैलेंजेस पढ़ना होगा। कुल मिला जुला करके ये जो आपका पहला यूनिट है Concept Of Growth यानी कि वृद्धि की अवधारणा पढ़ लेना होगा। उसके बाद दूसरा पढ़ना होगा म्यूचुरेशन एंड डेवलपमेंट। तो आज का जो टॉपिक मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूं Concept Of Growth हम लोग प्रारंभ करते हैं। चलिए आते हैं और शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक को, Concept Of Growth. चलिए Concept Of Growth ये पहला टॉपिक है, वृद्धि की अवधारणा या वृद्धि के विषय में समझ, कॉन्सेप्ट को सीखना है कि वृद्धि होती क्या है। यहां पर बाइलिंगुअल चलेगा। बाइलिंगुअल इसलिए चलेगा क्योंकि जो आपका इंटरव्यू का डिसाइड किया है आयोग ने, इंटरव्यू में उसने पूरी तरह से पहले जो इंटरव्यू का रेशियो 85 और 15 का था, ये वेटेज दो था पूरे मार्क का आपका जो रिटन एग्जाम में आप जितना प्राप्त करते थे उसका 85% वो लेता था किसको लेकर के, रिटन एग्जाम को लेकर के परसेंटेज में, और 15% वो रखता था वेटेज किसका, आपके इंटरव्यू का। पहले क्या होता था, 150 नंबर का ये रिटन होता था और 60 नंबर का होता था आपका इंटरव्यू होता था। तो 150 का 85% यहां पर ले लेता था रिटन का और 60 का 15% ले लेता था वो इंटरव्यू से। इस प्रकार पूरा 100% रेशियो को ध्यान में रखते हुए, वेटेज को ध्यान में रख करके मेरिट लिस्ट बना देता था। लेकिन इस बार का परिवर्तन जैसा कि आपको ज्ञात है कि आपने देखा है कि इस बार के परिवर्तन में 70 और 30 का कर रखा है इसने। 70 में टोटल मार्क इसने कितने रखे हैं, ए 180 मार्क, 180 मार्क का 70% वेटेज इसने रिटर्न का रखा हुआ है और 30% इसने वेटेज रखा हुआ है किसका, इंटरव्यू का। इंटरव्यू में भी 15-15% इसने बांट रखा है। 15% आपका डेमो टेस्ट होगा। डेमो टेस्ट का मतलब है कि जो आप पढ़ाएंगे, और 15% आपसे पूछताछ की जाएगी। तो 15-15% में इसने बांट रखा है 30% को। अब उम्मीद है कि आपको ये बातें क्लियर हो गई हैं कि बाइलिंगुअल आपको इसलिए पढ़ना है कि आप ये जो 15% है जिसमें आपको डेमो क्लास चलेगी उसमें मेरी बहुत बड़ी भूमिका रहेगी, मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती है आपके लिए, मेरी कर्तव्य परायणता यानी कि एक प्रकार से आपके लिए समर्पण और आपके लिए मेहनत मेरी बढ़ जाती है थोड़ी सी, क्योंकि मेरे ही सब्जेक्ट के जरिए आप तैयार हो पाएंगे टीचिंग मेथड के लिए, यानी कि जो टीचिंग का डेमो होगा वो मेरे जरिए ही आप तैयार हो पाएंगे। और इसी कारण ये नए नेशनल एजुकेशन, एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 है उसी को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम का परिवर्तन किया गया है। इसमें आप देखिएगा कि सबसे ज्यादा फोकस किया जा रहा है कि आपके अंदर एक अच्छे अध्यापक का गुण है या नहीं है, आपके पूरे टीचिंग स्किल को और बच्चों के विषय की समझ कितनी जबरदस्त है आपके पास, उसी पर आधारित आपका पूरा पाठ्यक्रम रखा गया है। बहुत बड़ी भूमिका है ये 60 नंबर की, ये आपको आगामी समय में भी काम देगा इंटरव्यू में। तो इसलिए बाइलिंगुअल रखा जाएगा, बाइलिंगुअल चर्चा होगी कि ग्रोथ क्या है उसको। पहले तो हम आपको देखिए एक चीज ध्यान में रख लेते हैं आप कि कैसे हम लोग पढ़ेंगे, इसकी योजना कैसे सेट करेंगे, किस तरीके से हमारी पढ़ाई लिखाई होगी। देखिए इतना इजी बना करके मैं आपके सामने इसको रखूंगा, इतना इजी बना करके रखूंगा कि आपको इसकी अवधारणा समझ में आ जाएगी पूरी तरह से। अवधारणा जब हम किताबी भाषा का प्रयोग करते हैं, मतलब हम किसी किताब से मैटर को उठाएं, पीपीटी बना लें उसका, और वही पीपीटी आपके सामने जब हम व्याख्या कर देंगे तो आपको सूचनाएं तो मिल जाएंगी, बट आपको कॉन्सेप्ट उसका क्लियर नहीं होगा। जब उसने लिख रखा है concept of growth, concept of development, तो इसका मतलब आप ये मान करके चलिएगा कि आपको उसे मेमोरी बेस्ड नॉलेज से कोई मतलब नहीं है, आपको उसकी समझ चाहिए। कैसे समझ चाहिए कि ग्रोथ क्यों पढ़ रहे हैं हम। पहली बात तो यह है कि वृद्धि को पढ़ना क्यों है। वृद्धि को इसलिए पढ़ना है ताकि हम समझ पाएं कि हम गर्भावस्था से प्रारंभ करके किस तरह, किस तरह से हमारा डेवलपमेंट होता है, चाहे वो क्वांटिटेटिव चेंज हमारे अंदर उत्पन्न हो रहा, चाहे क्वालिटेटिव चेंज हमारे अंदर उत्पन्न हो रहा, उसका लर्निंग से क्या संबंध हो सकता है, यानी कि हमारे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में उसका हम क्या यूज कर सकते हैं। इसीलिए तो अंडरस्टैंडिंग कह रहा है, अंडरस्टैंडिंग की बात कर रहा है। कौन से अंडरस्टैंडिंग की बात कर रहा है? अंडरस्टैंडिंग की बात इसे कर रहा है कि अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, आप बच्चों को समझ पाए पूरी तरह से, बच्चों को समझ पाएंगे तभी तो आप बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली को अभिभूत कर पाएंगे, उसको यथार्थ बना पाएंगे अपनी कक्षा कक्ष में।
बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली को यदि आप यथार्थ बनाना चाहते हैं तो आपको टोटल कॉन्सेप्ट समझना होगा, बच्चों के विषय की टोटल अंडरस्टैंडिंग समझना होगा कि उनका ग्रोथ कैसे होता है, ग्रोथ में कहाँ कहाँ पर प्रॉब्लम पैदा होती है, बाधाएं कहाँ पर पैदा होती हैं, ग्रोथ के अकॉर्डिंग हम एक्टिविटी को कैसे ध्यान में रखेंगे, डेवलपमेंट उसका कैसे होता है, उसके चेंजेस कितने उत्पन्न होते हैं और कौन-कौन से फैक्टर हैं जो उसको डिस्टर्ब कर सकते हैं, ये सारी चीजें पढ़ना होगा। तो आइए, जब हम कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ की बात करेंगे तो सबसे पहले एकदम व्यवहारिक तरीके से शुद्ध हिंदी में मैं समझा देता हूं, फिर बाइलिंगुअल में नोट्स तो तैयार करवाऊंगा ही और बाकी जानकारी भी दूंगा। पहले तो मैं मौखिक तौर पर ऐसे ही आपको समझा देता हूं कि ग्रोथ होता क्या है, वृद्धि होती क्या है। तो शुरुआत करता हूं डेवलपमेंट से, पहले इसकी समझ पैदा हो जाए। देखिए विकास क्या है, जब आपसे ये कोई सवाल पूछ ले कि विकास क्या है, क्योंकि ग्रोथ जो है ये डेवलपमेंट का ही एक हिस्सा होता है, एक पार्ट होता है। तो पहले तो विशुद्ध हिंदी से हम समझ लेते हैं कि विकास आप किसे कहेंगे, विकास क्या होता है। तो इसका सिंपल सा उत्तर ये आ जाता है कि अनुभव तथा परिपक्वता के कारण जो हमारे अंदर चेंज पैदा होता है उसी को हम डेवलपमेंट बोलते हैं। यानी कि हमारे डेवलपमेंट में दो चीजों की उपयोगिता होती है। डेवलपमेंट में दो चीजों की उपयोगिता किसकी होती है, एक होता है मैच्योरेशन की, यानी कि परिपक्वन की जरूरत होती है, और एक जरूरत होती है एक्सपीरियंस की। अगर मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस ये दोनों एक साथ जुड़ जाते हैं, उसके कारण जो हमारे बिहेव में चेंज उत्पन्न होता है सभी पक्ष में, बिहेव चेंज का मतलब यह है वो चाहे फिजिकल हो, चाहे वो मेंटल हो, चाहे वो इमोशनल हो, चाहे वो सोशल हो, किसी भी प्रकार का बिहेव क्या नहीं, यानी कि शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांवेगिक, नैतिक सभी पक्षों में जो व्यवहार का परिवर्तन उत्पन्न होता है वही किसके परिणाम स्वरूप होता है, डेवलपमेंट के परिणाम स्वरूप होता है, विकास के परिणाम स्वरूप होता है। तो इसका मतलब यह है कि विकास हमारे परिपक्वता और हमारे अनुभव का परिणाम होता है, इनके दोनों के कारण हमारे अंदर चेंज आता है। अब जब बात आती है परिपक्वता की, मैच्योरिटी की बात आती है, तो मैच्योरिटी दो संदर्भों में हमारे शरीर में घटित होती है। एक क्वांटिटेटिव, यानी कि एक क्वांटिटेटिव होता है, एक क्वालिटेटिव होता है। क्वांटिटेटिव मैच्योरिटी को प्राप्त होने का मतलब क्या है कि जब मात्रात्मक रूप से हमारे शरीर में परिवर्तन होता है, यानी कि हमारे शरीर के साइज में जब परिवर्तन उत्पन्न होता है, कोशिकाओं की मात्रा में जब परिवर्तन होता है, तो वह क्वांटिटेटिव होता है। क्वांटिटेटिव चेंज हमको शारीरिक परिपक्वता की तरफ, फिजिकल मैच्योरिटी की तरफ हमको आगे बढ़ाता है। हम शारीरिक रूप से भी तो परिपक्व होते हैं कि नहीं? जब हम एडल्ट हो जाते हैं तो हम शारीरिक रूप से परिपक्व हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि संपूर्ण शारीरिक अवयवों का संपूर्णतः विकास हो जाता है, शरीर का परिपक्व होना उसी को बोलते हैं। और दूसरी परिपक्वता हमारी गुणात्मक भी होती है, क्वालिटेटिव मैच्योरेशन की तरफ भी हम आगे बढ़ते हैं, यानी कि गुण के आधार पर भी तो हम परिपक्व होते हैं कि नहीं होते हैं।
चाहे वो शरीर के अंग संचालन की प्रक्रिया कह लें, शुरुआत में बच्चा जो होता है वो शारीरिक रूप से भी कम परिपक्व होता है, यानी कि शरीर में जो मांसपेशियों की बनावट है, जो उसके शरीर की ऊर्जा है, जो उसी के शरीर के मांसपेशियों की मजबूती है, उसमें भी वो कम परिपक्व होता है और गुणों में भी परिपक्वता उसमें कम होती है। जैसे कि वह शारीरिक अंगों के संचालन में पूरा परिपक्व नहीं होता है। जैसे छोटा बच्चा जब चलना सीखता है तो अनमने ढंग से चलता है, सही तरीके से चल नहीं पाता है। तो इसका मतलब क्या है कि शरीर में जो चलने वाली प्रक्रिया है ये गुण है, उसका क्वालिटी है। ये शरीर का बढ़ना, बड़ा होना, अंगों का निर्माण होना, उसका विकसित होना, ये हमारे शारीरिक परिवर्तन का हिस्सा है, यानी कि क्वांटिटेटिव हिस्सा है। ये जो शरीर का अंग संचालन बच्चा सीखता है, चलाने फिराने, हाथ पैर चलाने की और तमाम क्रियाओं को सीखता है, तो ये उसका गुणात्मकता होता है। तो जब शारीरिक परिपक्वता कम होती है तो गुणात्मक भी कम होता है, यानी कि विकास भी परिपक्वता में नहीं जाता है। सिंपल सी बात है ये। तो ग्रोथ इसी का एक पार्ट हो जाता है। जब आप मैच्योरिटी की बात करते हैं तो मैच्योरिटी में क्वांटिटेटिव दोनों आ जाता है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों प्रकार का चेंज होता है। अब जो क्वांटिटेटिव चेंज होता है हमारे शरीर के अंदर, उसी को एक शब्द दे दिया जाता है क्या, ग्रोथ। और जो क्वालिटेटिव चेंज हमारे शरीर में घटित होता है उसी को हम आमतौर पर क्या बोल देते हैं, डेवलपमेंट बोल देते हैं। उम्मीद है कि आपको इतनी बात समझ में आ गई। फिर से मैं इस बात को बोल देता हूं। बात हमने मैच्योरेशन की उठाई, मैच्योरिटी की उठाई, परिपक्वता की उठाई। परिपक्वता दो संदर्भों में हमारे पास आती है। एक क्वांटिटेटिव रूप से जब हमारे शरीर में वृद्धि होती है, शारीरिक अंग जब पूर्ण विकसित होने की दिशा में आगे बढ़ते हैं तो वह क्वांटिटेटिव चेंज होता है। वही क्वांटिटेटिव चेंज जब हम घटित हो रहा हमारे शरीर में, जिस समय क्वांटिटेटिव चेंजेज हमारे शरीर के अंदर घटित हो रहे होते हैं, उस समय हम ग्रोथ कर रहे होते हैं। और उसी के साथ साथ जो क्वालिटेटिव चेंजेज हमारे अंदर हो रहे होते हैं तो हम डेवलपमेंट कर रहे होते हैं, विकास कर रहे होते हैं। तो ग्रोथ और डेवलपमेंट की बात ये क्लियर समझ में आ गई, यानी कि कुछ तो कॉन्सेप्ट आपका ग्रोथ को लेकर के क्लियर हो गया। बाकी और ज्यादा हम क्लियर करते हैं तो अब श्रृंखला में सिर्फ हम Concept Of Growth की चर्चा करेंगे, इसी पर मेनली हमारा फोकस होगा Concept Of Growth. उसके बाद कॉन्सेप्ट ऑफ डेवलपमेंट पर चलेंगे जब ये वाला पार्ट हमारा समाप्त हो जाएगा। अब हम बात करें जब Concept Of Growth की, तो वृद्धि शारीरिक परिपक्वता के लिए निषेचन से शुरू होने वाली प्रक्रिया होती है। कैसे निषेचन से शुरू होने वाली प्रक्रिया होती है, अब इस बात को समझिएगा। माता का ओवम, ओवम का मतलब होता है अंडाणु, पिता का स्पर्म यानी कि शुक्राणु। जब ये दोनों मिलते हैं तो जाइगोट कोशिका का निर्माण करते हैं। जाइगोट कोशिका में ब्लास्टोसिस्ट की क्रिया होती है, यानी कि एक प्रकार से कोशिकी विभाजन की क्रिया प्रारंभ होती है। जब ब्लास्टोसिस्ट की क्रिया होती है तो उसके आगे माइटोसिस और भ्रूण का विकास हो जाता है। यह हमारे जीवन को आधार देने वाली पहली कोशिका होती है। कौन सी? जाइगोट कोशिका। इसको हिंदी में संयुक्त कोशिका या युग्मनज बोला जाता है, संयुक्त कोश या युग्मनज बोला जाता है, यानी कि यह पहली कोशिका होती है। अब आप कहेंगे कि गुरुजी हमारे जीवन को तो दो कोशिकाएं आधार दे रही हैं, तो नहीं, इन दोनों कोशिकाओं का पृथक पृथक कोई अस्तित्व किसी भी जीव के लिए नहीं है। इन दोनों कोशिकाओं का आपस में निषेचित होना जरूरी है, इन दोनों का फर्टिलाइजेशन बहुत आवश्यक है। जब ये दोनों फर्टिलाइज होंगे तब एक फर्टिलाइज्ड कोशिका का निर्माण होगा, यानी कि zygote is a fertilized cell for living organism, यानी कि जीवित प्राणियों के लिए यह पहली निषेचित कोशिका होती है जिससे जीवन को आधार प्राप्त होता है। और इसी कोशिका में विभाजन का कार्य प्रारंभ होता है, अर्धसूत्री विभाजन का कार्य प्रारंभ होता है, तो कोशिकाएं गुणात्मक रूप में परिवर्तित होती हैं। एक कोशिका से दो कोशिका और फिर प्रत्येक कोशिका दो भागों में विभक्त होती रहेगी, इसी को गुणात्मक चेंज बोलते हैं। अब प्रत्येक कोशिका दो पार्ट में डिवाइड होती रहेगी, ठीक है, इस तरह से प्रत्येक कोशिका दो पार्ट में डिवाइड होती रहेगी। तो आप एक समय के बाद पाते हैं कि यही पहली कोशिका विभाजित होकर के कोशिकाओं को जोड़ना शुरू कर देती है, कोशिकाओं को जोड़ना शुरू कर देती है। कोशिकाएं एक निश्चित अनुपात में जुड़ते हैं, वो डिपेंड करता है कि जिस प्र-, प्रजाति का प्राणी है, जिस प्रजाति का प्राणी है, यानी कि जैसे मानव के बच्चे, मानव के फीमेल के गर्भ की बात करें तो मानव के फीमेल के गर्भ में जब जाइगोट कोशिका निर्मित होती है तो यह विभाजित होकर के किस अनुरूप जुड़ेगी। तो जैसे जब हम मकान बनाते हैं तो मकान में ईंटें कोशिका का काम करती हैं। अब जो मकान का नक्शा हम पहले से सेट किए होंगे, दीवारों की जुड़ाई उसी के अनुरूप होगी, यानी कि जो ईंटों का संयोजन होगा, जब हम ईंटों को जोड़ करके दीवार का निर्माण कर रहे होंगे तो हम नक्शे के अकॉर्डिंग करेंगे ईंटों, दीवारों का निर्माण ईंटों से। उसी तरीके से प्रजाति ही निर्धारित कर देता है शारीरिक प्रतिरूप, शारीरिक प्रतिरूप को प्रजाति निर्धारित कर देता है, वो हेरिडिटी होती है उसकी। तो जाइगोट कोशिका जब विभाजित होगी तो सवाल ये बनता है कि अनमने ढंग से चाहे जैसे वैसे विभाजित होकर के जुड़ने लगेगी, तो बात आती है कि नहीं, वैसे नहीं जुड़ने लगेगी। कैसे जुड़ती है फिर? तो जिस प्रजाति की कोशिका होगी उसी प्रजाति के प्रतिमानों का अनुसरण करेगी, यानी कि उसी को फॉलो करेगी। जैसे मानव के गर्भ में पल रहा बच्चा है, मानव के गर्भ में जाइगोट कोशिका विभाजित हो रही है, तो इसका मतलब है कि मानव की आकृति को प्राप्त करेंगे, कोशिकाएं विभाजित होकर के उसी अनुरूप जुड़ेंगी, उसी अनुरूप अंगों का निर्माण करेंगी कि वो एक मानव की काया का निर्माण कर सके।
सिंपल सी बात है। और जब आप बायोलॉजी पढ़ते हैं तो बायोलॉजी में भी आपको मिलता है कि सबसे सूक्ष्मतम इकाई क्या होती है आपके शरीर की? कोशिका होती है। कोशिकाएं जुड़ करके किसका निर्माण करती हैं? ऊतक का, यानी कि टिश्यू बनाती हैं। टिश्यू से क्या बनते हैं? आर्गन बनते हैं, अंग बनते हैं। और ऐसे तमाम अंगों को मिलकर के आर्गन सिस्टम यानी कि अंग तंत्र का निर्माण हो जाता है। और कंप्लीट अंग तंत्र को हम क्या बोल देते हैं? ह्यूमन बॉडी बोल देते हैं, शरीर बोल देते हैं। तो कोशिका मेन जरूरत हो जाती है। अब कोशिका जब मेन जरूरत है तो वो कौन सी है? पहली जाइगोट कोशिका है। अब यही गुणात्मक रूप में विभाजित होगी तो एक से दो हो जाएगा, दो से फिर कितनी हो जाती हैं? चार हो जाती हैं, फिर चार से कितनी हो जाती हैं, ऐसे करके बढ़ती चली जाती हैं। और किस रूप में बढ़ेंगी तो वो ह्यूमन बॉडी का आकृति प्राप्त करके उसी अनुरूप कोशिकाएं बढ़ती जाती हैं, शरीर बड़ी होती जाती है, शरीर का विकास होता जाता है। तो इसका मतलब है कि गर्भावस्था से ही हमारे ग्रोथ का कार्यक्रम प्रारंभ हो जाता है। कहां से प्रारंभ हो जाता है? गर्भावस्था से ही हमारी वृद्धि का कार्यक्रम प्रारंभ हो जाता है। और ना सिर्फ वृद्धि का कार्यक्रम प्रारंभ होता है प्यारे स्टूडेंट, सिर्फ वृद्धि का कार्यक्रम नहीं प्रारंभ होता है, वृद्धि के साथ साथ डेवलपमेंट भी चलता है, विकास भी चलता है। यानी कि जो हमारे शरीर में जाइगोट कोशिका विभाजित होकर के कोशिकाओं को जोड़ करके आकृति का निर्माण कर रही, तो शरीर बड़ा हो रहा है। एक कोशिका से एक समय के बाद जब नौ महीने हो जाते हैं, जब बच्चा पैदा होता है, तो एक अच्छी खासी शरीर और संपूर्ण शरीर के अंग विकसित हो चुके होते हैं, हो जाते हैं कि नहीं? तो ये तो क्वांटिटी क्वांटिटी में चेंज हो गया कि एक कोशिका से एक बड़, बड़ा मकान बन गया, यानी एक ईंट से जोड़ते जोड़ते, एक एक ईंट को जोड़ते जोड़ते एक बड़ा मकान बन जाता है। उसी प्रकार से एक एक कोशिका जुड़ते जुड़ते एक शरीर बन जाती है। तो सिर्फ इतना ही परिवर्तन नहीं होता है, क्वालिटी में भी चेंज आता है। कहिए क्वालिटी में कैसे चेंज आता है, विकास कैसे चलता है गुरुजी? तो गुरुजी लोगों, मात्रा में तो परिवर्तन हो रहा है, अंग को संचालित भी तो करना सीख रहा है वो, गर्भ में हाथ पैर भी तो चलाना शुरू कर देता है वो, और उसके हार्ट काम करने शुरू कर देते हैं, उसके पाचन अंग काम करने शुरू कर देते हैं। तो ये जो अंग बनते और बड़े होते हैं, ये तो ग्रोथ का हिस्सा हो गया। वो जो अंग संचालन को वो सीखता है, चलने फिर चलाने फिराने को सीखता है, और बाकी उसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन काम कर रहा है, हार्ट उसका काम कर रहा है, पाचन अंग उसके काम करने शुरू कर रहे हैं। तो ये जो अंगों में कार्य पैदा हो रहा है ना, वो उसके क्वालिटी है, वो उसके गुण है। यानी कि प्रत्येक अंग अपने गुणधर्म को भी प्राप्त करता है, अपनी क्वालिटी को भी प्राप्त करता है। जैसे हाथ पैर बन गया तो हाथ पैर चलेगा, जिससे जीव अपना काम करेगा और स्थान परिवर्तन करेगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो पैदा होने के बाद शुरू होता है, वो गर्भ में ही संचालन भी सीख लेता है। यानी कि वृद्धि और विकास दोनों एक ही साथ प्रारंभ होता है गर्भावस्था से।
दोनों प्रक्रियाएं गर्भावस्था से शुरू होती हैं। बट बात करें हम ग्रोथ की, तो ग्रोथ एक निश्चित समय के बाद जाकर के रुक जाता है। जब हम शारीरिक रूप से परिपक्व हो जाते हैं तब ग्रोथ का काम रुक जाता है, यानी कि शारीरिक वृद्धि हमारी नहीं होती है। लेकिन गुणात्मक परिवर्तन यानी कि डेवलपमेंट जो हमारा आजीवन चलता रहता है, यानी कि गुणों में परिवर्तन हमारे जीवन भर चलता रहता है। उम्मीद है कि इतनी बातों से आपका काफी कुछ मामला क्लियर हो गया होगा कि ग्रोथ की अवधारणा तो आपके समझ में आ गई होगी कि वृद्धि होती क्या है। यानी कि एक प्रकार से हम कहें कि हमारे शरीर में कोशिकाओं के जो वृद्धि और विकास की प्रक्रिया होती है उसी को हम अभिवृद्धि कहेंगे, उसी को हम क्या बोलेंगे, ग्रोथ बोलेंगे। एक बात मैं और बता देना चाहता हूं आपको, आपका जो पेपर होगा केवीएस का वो आपका बाइलिंगुअल मतलब होता है। बाइलिंगुअल होने का मतलब है कि जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे केवीएस का तो आपको एग्जाम का mode, mode of exam language select करना होगा आपको कि आप किस मोड में आप एग्जाम देना चाहते हैं। आप देना चाहते हैं इंग्लिश मोड या हिंदी मोड, मतलब एक प्रकार से जो एग्जाम का लैंग्वेज होगा वो आपको सेलेक्ट करना होगा। आप हिंदी में सेलेक्ट करेंगे तो आपका पेपर हिंदी में आएगा, आप इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे तो आपका पेपर इंग्लिश में आएगा। ये, ये पूरा का पूरा खुला होता है मामला, तो हिंदी में ही आपको प्रश्न पूछे जाएंगे अगर आप हिंदी सेलेक्ट कर रहे हैं, हिंदी भाषी क्षेत्र के हैं तो ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बट हमारे यहाँ क्या है कि विद्यार्थी जितने जुड़ेंगे, आप सभी स्टूडेंट जितने जुड़ रहे हैं पेड बैच से, उसमें दोनों मीडियम के बच्चे हो सकते हैं। और जब मामला बाइलिंगुअल चलेगा तो ही मामला सीधा-सीधा क्लियर हो पाएगा। और एक और फायदा हो जाता है, जो प्योर हिंदी मीडियम के विद्यार्थी होते हैं उनको घबराने की जरूरत नहीं है कि गुरुजी इंग्लिश टर्मोलॉजी में कठिनाई होगी, कोई कठिनाई नहीं होगी। हम इतना व्यवहारिक और सरल उदाहरण देंगे, जितने भी विद्यार्थी हमारे पेड बैच से पहले पढ़े हैं, सुपर टेट या यूपी टेट जो भी पढ़े हैं, उनको बखूबी पता है कि हम अपने कंटेंट को उनके व्यवहारिक जीवन से इस प्रकार जोड़ देंगे कि अगर वो नहीं भी समझना चाह रहे होंगे तो भी उनके समझ में आ जाएगा। ठीक है, इस बात का पूरी तरह से भरोसा कर लीजिएगा। आने वाले समय में आपको एकदम रिलैक्स मिलता चला जाएगा। हो सकता है कि एक दो टॉपिक में आपको थोड़ा सा बोरियत लगे, क्योंकि एक दो टॉपिक में जब कोई भी अध्यापक अपने कंटेंट की शुरुआत करता है तो थोड़ा सा पूरा ज-, अपना मनोयोग लगा देता है, थोड़ी सी पूरी एनर्जी लगा देता है, तो उसमें कहीं भी आपको रिलैक्स नहीं थोड़ा सा मिल पाता है। आने वाले समय में धीरे-धीरे जब आप पूर्व अवधारणाओं से परिचित हो जाएंगे, प्री कॉन्सेप्ट आपका विकसित हो जाएगा, अ, बच्चों के संदर्भ में अंडरस्टैंडिंग का, तो चीजें आसान होती चली जाएंगी। ठीक है, अब और भी बातें कर लेते हैं थोड़ी सी ग्रोथ को लेकर के। तो ग्रोथ के विषय में क्या बोल दिया गया कि, अ, growth is the increase in the size of the body as a whole are the size attained by various part of the body by multiplication of cells, यानी कि सेल्स के विभाजन के जरिए जो हमारे शरीर के संपूर्ण बॉडी में, संपूर्ण शरीर में जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है उसी को वृद्धि बोला जाता है। तो हिंदी में इस बात को मैं लिख देता हूं, इंग्लिश में बोलते जाऊंगा।
हिंदी में मैं इस बात को लिखते जाऊंगा, उम्मीद होगा कि आपको बेहतर समझ में आता चला जाएगा। ठीक है, तो वृद्धि क्या कह सकते हैं इसको हम? तो वृद्धि शारीरिक परिपक्वता के लिए निषेचन से शुरू होने वाली एक प्रक्रिया होती है जो कोशिकाओं के गुणात्मक वृद्धि के फलस्वरूप घटित होती है। तो क्या लिख देते हैं कि वृद्धि निषेचन के फलस्वरूप, निषेचन के फलस्वरूप, वृद्धि निषेचन के फलस्वरूप परिपक्वता के लिए प्रारंभ होने वाली एक प्रक्रिया है। परिपक्वता के लिए प्रारंभ होने वाली एक प्रक्रिया है, होने वाली एक प्रक्रिया है, एक प्रक्रिया है जो कि कोशिकाओं के गुणात्मक वृद्धि का परिणाम होती है। कोशिकाओं के गुणात्मक वृद्धि का परिणाम होती है। यही तो बात अभी हमने आपको समझाया कि निषेचन की प्रक्रिया से घटित होता है ये, मतलब ओवम मिला, स्पर्म मिला, जाइगोट बना। अब जाइगोट वाली पहली कोशिका है हमारे जीवन को आधार देने वाली, उसी जाइगोट कोशिका में विभाजन होता है। विभाजन होता है तो गुणात्मक अनुपात में कोशिकाएं बढ़ती हैं, जिससे कि हम शारीरिक परिपक्वता की तरफ आगे बढ़ते चले जाते हैं। ये प्रक्रिया कब से प्रारंभ हो जाती है? अगर हम बात करें कि इस प्रकार से गुणात्मक वृद्धि की प्रक्रिया, यहाँ पर गुणात्मक वृद्धि का मतलब है कि गुणात्मक अनुपात की बात कर रहा है। एक संख्यात्मक वृद्धि की बात करें तो एक गुणात्मक अनुपात होता है संख्यात्मक वृद्धि में कि नहीं? संख्यात्मक वृद्धि में गुणात्मक अनुपात का मतलब क्या होता है? दो से चार हो जाना, फिर चार से कितना हो जाना। तो इस प्रकार से जैसे एक से दो विभाजित हो गया, ये विभाजन, इसको समझने की जरूरत है। फिर ये, अब आप गिनिएगा एक से दो, यानी कि दो, दो चार, दो छह, दो आठ, तो चार से आठ विभाजन हो गया, फिर आठ से सोलह विभाजन हो गया, सोलह से फिर बत्तीस विभाजन हो गया। इस तरीके से जो संख्यात्मक मान में परिवर्तन होता है वह संख्यात्मक एक गुणात्मक परिवर्तन होता है संख्याओं में। गुणात्मक परिवर्तन में दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ ऐसे करके वृद्धि होता है। तो ये हमारे कोशिकाओं की जब वृद्धि होती है तो हम शारीरिक रूप से परिपक्वता की तरफ अग्रसरित होते हैं। इस प्रकार के ही परिवर्तन को ग्रोथ बोला जाता है, वृद्धि बोला जाता है। क्लियर हो गई बात? चलिए अब आगे हम थोड़ी सी बात कर लें तो एक और बात यहीं पर मैं समझा दूं। अभी तो जैसे हमने ग्रोथ को लेकर के समझाया, अब एक बात और, एक सेंस इसी के साथ चलता है, इसी के साथ डेवलपमेंट भी चलता है, यानी कि वृद्धि और विकास दोनों एक ही साथ घटित होता है। वृद्धि मैच्योरिटी पर रुक जाती है जबकि डेवलपमेंट आगे बढ़ता रहता है। अब ये दोनों प्रक्रियाएं गर्भ से किस तरीके से प्रारंभ होती हैं, यानी कि विकास के चरण की बात हम कर लें तो अलग-अलग शोधकर्ताओं ने अलग-अलग तरीके से इस विकास के चरण को समझाने का प्रयास किया है। तो जैसे एक जन्म पूर्व अवधि की बात कर लेते हैं, एक कौन सी अवधि बात कर लेते हैं, जन्म पूर्व अवधि बात कर लेते हैं इसकी, यानी कि जो हम गर्भावस्था के दौरान जो हमारा घटित होता है, चाहे वो ग्रोथ हो चाहे वो डेवलपमेंट हो, यानी कि विकास के चरण की मैं बात कर रहा हूं कि विकास का चरण कहां से घटित होता है। तो गर्भावस्था से ये घटित होना शुरू हो जाता है, आगे बढ़ता जाता है। गर्भावस्था के दौरान जो स्टेजेज होते हैं उसमें क्या परिवर्तन होता है उसकी बात कर लेते हैं। उसके बाद जन्म के पश्चात शैशवावस्था हो जाती है, बाल्यावस्था हो जाती है, किशोरावस्था हो जाती है। किशोरावस्था तक हम शारीरिक परिपक्वता को प्राप्त कर लेंगे। इसका मतलब यह है कि गर्भ से लेकर के किशोरावस्था तक जो शारीरिक पक्ष हम पढ़ेंगे, यानी कि विकास में जो जितने भी पक्ष होते हैं, विकास के कितने पक्ष होते हैं, एक होता है शारीरिक पक्ष होता है, एक होता है मानसिक पक्ष होता है, एक सामाजिक पक्ष, एक सांवेगिक पक्ष और एक नैतिक पक्ष होता है। विकास के ये पांच पक्ष होते हैं। तो हम एज के अकॉर्डिंग जब आगे बढ़ेंगे तो शारीरिक पक्ष भी पढ़ेंगे, मानसिक पक्ष भी पढ़ेंगे, सामाजिक भी पढ़ेंगे, सांवेगिक भी पढ़ेंगे, नैतिक भी पढ़ेंगे। तो जो शारीरिक पक्ष होगा वही ग्रोथ से संबंधित होगा। तो आगे ये अध्ययन चलता जाएगा, एडोलसेंस तक ये अध्ययन चलता जाएगा। फिलहाल अभी हम जन्म पूर्व अवधि की बात कर लेते हैं। जन्म पूर्व अवधि का मतलब होता है एक प्रेनेटल एज होता है, प्रेनेटल, इसी को बोलते हैं जन्म पूर्व अवधि। ये कब घटित होता है? तो जन्म पूर्व अवधि जो होता है लगभग नौ कैलेंडर महीने, यानी कि नौ महीने तक। गर्भ धारण की प्रक्रिया से कितने महीने तक ये प्रक्रिया चलती है? नौ महीने तक, जिसको गर्भावस्था बोला जाता है भाई, चालीस सप्ताह जिसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि तीन अलग-अलग चरण होते हैं इसके। प्रसव पूर्व जो वृद्धि के तीन अलग-अलग चरण होते हैं। यहां पर स्पेशली वृद्धि की बात की जा रही है ना, तो अब इस टाइम पर वृद्धि के कितने चरण होते हैं गर्भावस्था के दौरान, तो इस बात को लिख लेता हूं। इस दौरान वृद्धि के तीन चरण होते हैं। वृद्धि कितने रूपों में घटित होती है? तो वृद्धि के तीन चरण। गर्भावस्था के दौरान जो वृद्धि के तीन चरण होते हैं वो कौन-कौन से तीन चरण होते हैं? पहला होता है निषेचित डिंब की बात कर लेते हैं या निषेचित अंड की बात कर लेते हैं। सबसे पहला चरण, पहला कौन सा घटित होता है? निषेचित डिंब। दूसरा चरण कौन सा होता है? भ्रूण। तीसरा चरण कौन सा होता है?
फिर भी भ्रूण आएगा। अब इसमें परिवर्तन किस अनुरूप घटित होते हैं, जैसे निषेचित डिंब की बात कर लें तो ये पहले दो सप्ताह में इसमें परिवर्तन होता है, प्रथम दो सप्ताह। और इसके अलावा जो भ्रूण का सेकंड, सेकंड जो चरण शुरू होता है वृद्धि का, वो कौन सा होता है, दो से आठ सप्ताह। उसके बाद जो तीसरा चरण घटित होता है वृद्धि का, वो दो से दस, दो से दस महीने तक। यहां पर दो से आठ सप्ताह हो गया और यहां पर दो से दस महीने हो जाएगा। इसमें ध्यान रखना महीना हो जाता है ये दो से दस महीना। ये तीन चरण होता है गर्भावस्था के दौरान जिसमें वृद्धि होती है, यानी क्वांटिटेटिव चेंज के ये तीन चरण हो जाते हैं, मात्रात्मक परिवर्तन के ये तीन चरण हो जाते हैं कहां पर, गर्भावस्था के दौरान। अब ये कैसे होता है, किस प्रकार से विकसित होता है, तो उसकी बात हमने आपको पहले ही समझा रखा कि ओवम, ओवम में कौन मिलेगा, स्पर्म मिलेगा, और जब स्पर्म मिलेगा तो निषेचित डिंब का निर्माण हो जाता है, यानी कि जाइगोट का निर्माण हो जाता है। यही पहली कोशिका संयुक्त कोशिका है जिसको आप निषेचित डिंब कहते हैं। इसमें जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है वो प्रथम दो सप्ताह में दिखाई पड़ता है। उसके बाद इसी में ब्लास्टोसिस्ट की क्रिया प्रारंभ होती है, यानी कि विभाजन की क्रिया प्रारंभ होती है। विभाजन गुणात्मक अनुपात में होता है। उसके बाद भ्रूण का विकास होने लगता है, प्रथम दो से आठ सप्ताह तक का परिवर्तन और उसके बाद दो से दस महीने तक का परिवर्तन जो दिखाई पड़ता है। दस महीने का कंप्लीटली परिवर्तन नहीं होता है, दसवें महीने यानी कि नौ महीने के बाद जब नौ महीना पूरा हो जाता है गर्भ में तो जो परिवर्तन होता है उस दौरान बच्चा गर्भ से बाहर आता है। तो ये वृद्धि के तीन चरण हो जाते हैं गर्भावस्था के दौरान। अब जब जन्म हो जाता है बच्चे का, जन्म होने के बाद का जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है वो कौन सा दिखाई पड़ता है उसकी बात हम कर लेते हैं। हाँ, अगर आप बात करेंगे इंग्लिश में तो इंग्लिश में इसको क्या बोलेंगे, फर्टिलाइज्ड ओवम बोलेंगे इसको, फर्टिलाइज्ड ओवम, या इसको हम फर्टिलाइज्ड ओवम कह लें या जाइगोट कह लें। उसके बाद जो दूसरा चरण शुरू होता है जिसको भ्रूण दो से आठ सप्ताह बोला जा रहा है, ये क्या होगा, ये फेटस होगा, foetus, foetus, F E T U S, foetus होता है। और ये जो तीसरा होता है गर्भावस्था के दौरान जिसको भ्रूण और नाम दिया गया, ये एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो सेल, यानी कि इसको क्या बोलेंगे, E M B R Y O, embryo होता है ये। तो ये तीन चरण दिखाई पड़ता है वृद्धि का, कहां पर, गर्भावस्था में। इसके बाद बच्चे का जन्म हो जाता है। अब जन्म के पश्चात जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है वो किस रूप में दिखाई पड़ता है, जन्म के पश्चात जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है वो शैशवावस्था में दिखाई पड़ता है।
अब शैशवावस्था की बात करें तो अनुमानतः कितनी एज निर्धारित की जाती है शैशवावस्था की? आमतौर पर इसको किस उम्र तक माना जाएगा? ये जीवन का पहला वर्ष होता है जन्म के पश्चात। प्रारंभिक अवस्था में जीवन का पहला वर्ष होता है, जिसको आप प्रारंभिक अवस्था कह लें या शैशवावस्था कह लें। ये जो शैशवावस्था का टाइम पीरियड होता है, हालांकि एज के ड्यूरेशन को लेकर के विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के विभिन्न मत दिखाई पड़ते हैं, बट हम व्यवहारिक रूप से यानी एग्जैक्टली जो होती है एज उसके अकॉर्डिंग हम चर्चा कर लें तो इन्फेंसी होती है पहले तो जन्म से दो वर्ष का टाइम होता है ये, पहले तो ये जन्म से दो वर्ष का टाइम होता है। उसके पश्चात प्रारंभिक बाल्यावस्था की बात कर लें, अर्ली चाइल्डहुड की बात कर लें तो अर्ली चाइल्डहुड का जो टाइम पीरियड होता है ये कौन सा होता है? ये तीन वर्ष से लेकर के आपका छह वर्ष होता है, थ्री टू सिक्स ईयर हो जाता है। उसके बाद हम चाइल्डहुड की बात कर लें यानी कि बाल्यावस्था की बात कर लें, बाल्यावस्था की बात करें तो छह वर्ष से लेकर के बारह वर्ष का टाइम पीरियड इसका होता है, ठीक है। या बारह वर्ष ना समझ करके हम इसको छह वर्ष से सीधे सीधे दस वर्ष ही मान करके चलें, ठीक है, व्यवहारिक फॉर्म में यानी कि अप्लाइड रूप में जो एग्जैक्टली अवस्थाएं घटित होती हैं वो ये घटित होती हैं। इसके पश्चात किशोरावस्था का दौर शुरू हो जाता है। तो अगर हम इसको छह से बारह मान करके चलते हैं तो किशोरावस्था का टाइम ड्यूरेशन क्या हो जाता है? तो किशोरावस्था का ड्यूरेशन हो जाता है आपका बारह वर्ष से अठारह वर्ष का। क्लियर हो गई इतनी बातें? अच्छा, इस दौरान अभी हम सिर्फ ग्रोथ की बात कर रहे हैं, एक बार ध्यान से सुनिएगा मेरे सभी प्यारे जुगनुओं और जुगनियों। अभी मैं जो चर्चा कर रहा हूं वो सिर्फ ग्रोथ को लेकर के चर्चा कर रहा हूं। डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट तो अगले यूनिट में हम अगले टॉपिक में पढ़ेंगे, अभी तो सिर्फ Concept Of Growth हम पढ़ रहे हैं। हालांकि ग्रोथ और कॉन्सेप्ट ये दोनों एक ही मुद्दे हैं, बस क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव चेंज में अंतर है, बट जिस तरीके से टॉपिक दिया हुआ है उसी तरीके से हम अध्ययन करेंगे तो चीजें कायदे से समझ में आ जाएंगी। बात करें शैशवावस्था में जन्म से दो वर्ष में तो बहुत तीव्र शारीरिक परिवर्तन दिखाई पड़ता है। यहाँ पर यहाँ पर शारीरिक वृद्धि और विकास का कार्य बहुत तेजी से घटित होता है, बहुत जल्दी जल्दी परिवर्तन होता है। वह परिवर्तन तीन से छह वर्ष के अवधि में भी दिखाई पड़ता है, लेकिन इसकी तुलना में यहाँ पर गति मंद हो जाती है। देखना अब हम ग्रोथ, ग्रोथ का लक्ष्य क्या होता है, अभी हमने इससे पहले भी आपको समझाया कि ग्रोथ का लक्ष्य क्या होता है, मैच्योरिटी को प्राप्त करना, यानी कि वृद्धि परिपक्वता की तरफ बढ़ने वाला एक कदम है। वृद्धि और विकास हमारी परिपक्वता की तरफ बढ़ने वाला एक कदम होता है। इसमें जो मात्रात्मक परिवर्तन घटित होता है, क्वांटिटेटिव चेंज घटित होता है, वह हमको शारीरिक परिपक्वता की तरफ आगे बढ़ाता है, और जो गुणात्मक परिवर्तन उत्पन्न होता है वह हमको गुणों में परिपक्व बनाता है, यानी कि हमारे अनुभव क्षेत्र को व्यापक और विस्तृत बनाता है, जिसका इस्तेमाल करके हम जीवन की कठिन परिस्थितियों का सामना कर पाते हैं, अपने आप को वातावरण से समायोजित कर पाते हैं, अनुकूलित कर पाते हैं। तो ये जो मात्रात्मक परिवर्तन हमारे शरीर में हो रहा है यह हमको मैच्योरिटी की तरफ ले जाता है, परिपक्वता की तरफ, यानी कि एक जीवन का ऐसा दौर आता है जब शारीरिक अनुपात में जो परिवर्तन है, मात्रा में परिवर्तन ठहराव ले लेता है। अब देखिएगा वो ठहराव का सिलसिला कैसे आगे बढ़ता है। यहाँ पर शारीरिक वृद्धि और विकास बहुत तीव्र होता है, इसकी तुलना में यहाँ पर मंदता आ जाती है, धीमी गति थोड़ी सी आ जाती है। सर्वाधिक धीमी गति कहाँ पर हो जाती है आकर के, यहाँ पर 6 से 12 में। अब 6 से 12 को भी अगर हम बांट दें तो पहला 6 से 9 वर्ष होता है, दूसरा 9 से 12 वर्ष होता है। इसको संचयी काल बोला जाता है और इसको परिपाक काल बोला जाता है। आमतौर पर जो नाम प्रयोग में लाया जाता है इसको परिपाक काल बोला जाता है। क्लियर है? अब सुनना, 6 से 9 में शारीरिक विकास में तीव्रता पाई जाती है किसकी तुलना में? 9 से 12 के तुलना में। 9 से 12 के तुलना में शारीरिक तीव्रता यहां पर पाई जाती है विकास की, लेकिन 3 से 6 की तुलना में यहां पर इसकी तुलना में मंदता हो जाती है। सावधानी से कुछ नहीं, सर्वाधिक तीव्रता शारीरिक वृद्धि में यहां पर पाई जाती है, उसके बाद वृद्धि कहां पर पाई जाती है? यहां पर पाई जाती है, उसके बाद वृद्धि कहां पर पाई जाती है? यहां पर पाई जाती है। पूरे जीवन में सबसे ज्यादा मंद गति, सबसे ज्यादा ठहराव यहीं पर होता है। ये वो समय होता है जहां पर बच्चे के ग्रोथ में परिवर्तन बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, बहुत धीमी गति हो जाती है वृद्धि की। उसके पीछे कारण ये होता है कि यहाँ पर अस्थिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, बच्चे में हड्डी निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अब कैल्शियम तथा फास्फोरस पदार्थों का अवशोषण करके हड्डी निर्मित होने लगती है। इसी कारण तो जन्म के समय बच्चे में 270 हड्डियां होती हैं, लेकिन इस अवस्था तक जाते जाते 6 से 9 तक जाते जाते हड्डियां 350 हो जाती हैं, क्योंकि हड्डियां छोटे-छोटे टुकड़ों में निर्मित होती हैं। एक ही शरीर का कई पार्ट की हड्डी बनती है। जैसे आप मकान बनवाते हैं तो मकान का पिलर इकट्ठा शुरू से अंत तक नहीं बन जाता है। जैसे 15 फीट 12 फीट की ऊंचाई पर आपको लिंटर लदवाना है तो इकट्ठे 15 फीट का आप वो पिलर नहीं बना देते हैं। पिलर खंड खंड बनता है कि नहीं बनता है? उसी तरीके से शरीर के किसी भी अंग की हड्डी पूरी इकट्ठा नहीं निर्मित हो जाती है या टुकड़ों में निर्मित होती है। और 6 से 9 तक ये टुकड़ों वाली निर्माण की प्रक्रिया पूरी हो जाती है, 350 हो जाती है यहाँ पर। अब यहाँ पर फिर जुड़ने का काम शुरू होता है। तो 9 से 12 में जो खंडों में हड्डियों का निर्माण हुआ है वो धीरे धीरे जुड़ करके एक अस्थि का रूप लेना शुरू कर देते हैं। इसलिए हड्डी निर्माण की प्रक्रिया इसको बोला जाता है। सही मायने में तो हड्डियों के जुड़ने की प्रक्रिया होती है, यानी अस्थियों में परिपक्वता पैदा होती है, परिपाक काल पैदा हो जाता है। इसलिए पूरे शारीरिक ग्रोथ जो है, फिजिकल ग्रोथ यहाँ पर सबसे कम पाया जाता है 9 से 12 में। फिर बच्चा जैसे ही 12 से 15 में प्रवेश करता है, एक बार फिर से बहुत तीव्र परिवर्तन दिखाई पड़ता है, बहुत तेजी से परिवर्तन दिखाई पड़ता है। आप एक बात देखिएगा, कि आपने भी ये महसूस किया होगा कि 9 से 12 में आपको कई बार नटवा भटवा नाम पड़ गया होगा, मतलब आपको बौना बोला गया होगा और परिवार वाले चिंतित हो गए होंगे कि शरीर की लंबाई बढ़ेगी कि नहीं कि इसकी। बहुत लोग चिंतित हो जाते हैं। फिर अचानक से वही बच्चा पंद्रह, बारह से पंद्रह में फिर तेजी से परिवर्तन कर लेता है। यहाँ पर, यहाँ पर लंबाई तेजी से बढ़ती है, मोटाई वोटाई पचक जाती है उसकी। सीधी सीधी बात यह है। यहाँ पर तीव्र परिवर्तन वैसा ही दिखाई पड़ता है जैसे यहाँ पर परिवर्तन दिखाई पड़ता है। ये परिवर्तन अब करीब परिवर्तन है, यानी कि अब मैच्योरिटी के चंद कदम पहले का ये परिवर्तन दिखाई पड़ता है। उसके बाद 15 से 18 के ड्यूरेशन में हम शारीरिक रूप से परिपक्व हो जाते हैं, डाइवर्सिटी के अकॉर्डिंग, विविधता के अकॉर्डिंग। सभी लोगों में विविधता पाई जाती है वृद्धि और विकास में। 15 से 18 के दौरान हम शारीरिक रूप से परिपक्व हो जाते हैं, यानी कि संपूर्ण शारीरिक अंगों का पूर्णतम विकास हो जाता है। और इसके साथ साथ क्वालिटेटिव विकास भी, जैसे बुद्धि का संपूर्ण विकास हो जाता है, मेमोरी का पूरा पूरा विकास हो जाता है, तर्क क्षमता इत्यादि का विकास हो जाता है। तो वो समझाएंगे डेवलपमेंट वाली प्रक्रिया, जब हम कॉग्निटिव समझाएंगे, फिजिकल समझाएंगे तो अलग से, यानी कि जब हम वृद्धि और विकास के आयाम पढ़ाएंगे तो वहां पर डिटेल में चर्चा हम आपको समझाएंगे। आज की ये श्रृंखला पूरी तरह से कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ को लेकर के थी। अब उम्मीद है कि आपको कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ पूरी तरह से समझ में आया होगा। मैं इस बात का दावा कर सकता हूं कि अब तक जितनी चर्चाएं चली हैं वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ पर आधारित रही हैं। हाँ, एक चीज यहां पर ध्यान रखिएगा, ये जो ग्रोथ हमारा होता है, हमारे शरीर के वृद्धि और विकास की प्रक्रिया और हमारे शरीर के कद और काठी के निर्माण की प्रक्रिया अनुवांशिक रूप पर डिपेंड करती है। यह हमारी हेरिडिटी का परिणाम होती है, हमारी अनुवांशिक प्रक्रिया की देन मानी जाती है। यानी कि जैसे शारीरिक कद काठी माता पिता के होते हैं उसी तरीके से बच्चे बनते हैं। और फिजिकल चेंज में जैसे बालों का रंग हो गया, आंखों का रंग हो गया और त्वचा का रंग हो गया, शरीर की कद काठी, बनावट, चाल ढाल, ये हेरिडिटी से प्रेरित हमारी प्रक्रिया होती है। ठीक है, यानी कि हमारा ग्रोथ हमारी अनुवांशिकता के अनुरूप चलता है और पोषण के अनुरूप चलता है। पोषण का मतलब है कि अगर अनुवांशिकता अच्छी खासी शरीर की है तो डिपेंड करता है गर्भावस्था के दौरान बच्चे को मिलने वाले पोषण और जन्म के पश्चात जो बच्चे को मिलने वाले पोषण होते हैं, यदि वो बेहतर और संतुलन में है तो हम अपने माता-पिता के अकॉर्डिंग शारीरिक कद काठी को प्राप्त कर लेते हैं, वर्ण को प्राप्त कर लेते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ में इतनी ही बातें पर्याप्त हैं। उम्मीद है कि आपको कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ पूरी तरह से समझ में बैठ गया होगा, जो कि हमने आपको निषेचित अंड से शुरू होकर के किशोरावस्था तक चलते हुए टोटल सफर को हमने आपको समझा दिया। बहुत इजी टॉपिक होता है, बहुत शार्ट होती है, छोटी बातें होती हैं, बट हमने इसको 40 मिनट ले गए हम संपूर्ण बातों को लेकर के समझाए हैं। अच्छा, यहीं पर यह बात समाप्त नहीं होती है। अभी तो हम सिर्फ कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ को समझाएं हैं, अभी हम म्यूचुरेशन एंड डेवलपमेंट को पढ़ेंगे, परिपक्वता और डेवलपमेंट को जब हम पढ़ेंगे, विकास को पढ़ेंगे, यानी कि जो अगला हमारा टॉपिक जब होगा तो हम वहां पर परिपक्वता और विकास को समझेंगे। ठीक है, तो जब परिपक्वता और विकास को समझेंगे तो यहीं पर विकास के हम सिद्धांत पढ़ेंगे। आप सुन लीजिएगा पहले इस बात को, यहीं पर हम विकास के सिद्धांत को पढ़ेंगे। परिपक्वता और विकास होता क्या है, इन दोनों में अंतर क्या होता है, ये पूरी अवधारणा विकास की हम पढ़ेंगे, फिर विकास के सिद्धांत पढ़ेंगे। तो जब विकास के सिद्धांत पढ़ेंगे तो लगभग 10-12 सिद्धांत हम विकास के पढ़ते हैं, तो उसमें विकास के सिद्धांतों में भी वृद्धि का जिक्र होगा, विकास के सिद्धांतों में भी वृद्धि का जिक्र होगा। और जब ये पूरा टॉपिक समाप्त हो जाएगा तब ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आप कंप्लीट खत्म कर चुके होंगे, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आप कंप्लीट खत्म कर चुके होंगे। एक बात आप ध्यान दीजिएगा, आप ग्रोथ एंड डेवलपमेंट सीटेट में भी पढ़ते हैं, है ना, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आप सीटेट में पढ़ते हैं। बस सीटेट और इसमें फर्क क्या होता है उसको मैं आपको समझा देता हूं। सीटेट में डायरेक्ट वो लिख देता है, क्या लिखता है, लिखता है concept of development and its relationship with learning. ये आपके सीटेट का पहला टॉपिक होता है। क्या हमने बोला, concept of development and its relationship with learning, यानी कि विकास की अवधारणा तथा उसका अधिगम के साथ संबंध, ये आपके सीटेट का टॉपिक होता है। ऐसा नहीं है कि आपका यहां पर वो टॉपिक अलग हो जा रहा है, नहीं नहीं, यहां पर देखना अंडरस्टैंडिंग द लर्नर है तो सीधे लिख दिया है कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ और म्यूचुरेशन एंड डेवलपमेंट, मतलब ये पूरा का पूरा टॉपिक आप सीटेट में पढ़ते हैं, concept of development and its relationship with learning, उसी नाम से आप पढ़ते हैं। मतलब हम ग्रोथ और डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट को समझेंगे और डेवलपमेंट के प्रिंसिपल समझेंगे, सिद्धांत और नियम पढ़ेंगे, उसके बाद बच्चों के साथ उसको कनेक्ट करेंगे कि उसको ध्यान में रखते हुए हम कैसे बच्चों की लर्निंग करवाएंगे। उसमें अवस्थाएं मेन आ जाती हैं, यानी कि बाल्यावस्था में विकास और बाल्यावस्था का विकास को ध्यान में रखते हुए क्या अधिगम की योजना बनानी चाहिए, किशोरावस्था का विकास और किशोरावस्था के विकास को ध्यान में रखते हुए अधिगम की क्या योजना बनानी चाहिए, बच्चों को पढ़ाने की क्या योजना बनानी चाहिए। यही तो है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, यानी कि जो अवस्थाएं हम पढ़ते हैं। आप एक सवाल यहीं पर अपने दिमाग में कर लीजिएगा कि अवस्थाओं का अध्ययन हमको क्यों करना है, क्यों पढ़ना है अवस्थाओं को। एक सवाल आप अपने मस्तिष्क में ढूंढिए कि जैसे आप बाल्यावस्था को क्यों पढ़ते हैं, एज ए टीचर आपको बाल्यावस्था क्यों पढ़ना है, आपको किशोरावस्था क्यों पढ़ना है। जब आप ये क्यों का प्रश्न पूछेंगे कि आपको पढ़ना क्यों है ना, तो जो जवाब आपको मिलेगा वही जवाब है अंडरस्टैंडिंग द लर्निंग, लर्नर को।
क्योंकि बाल्यावस्था को इसलिए पढ़ते हैं कि हम बाल्यावस्था के उम्र के लक्षण को जान पाएं, विकास की गति को हम समझ पाएं, विकास की स्थिति को समझ पाएं, उसकी दशा को समझ पाएं, ताकि हम उसी के अनुरूप अपनी योजनाएं बनाएं कक्षा कक्ष में। आप किशोरावस्था को इसलिए समझते हैं ताकि आप ये जान पाएं कि किशोरावस्था में विकास कैसा होता है। अब किशोरावस्था में विकास कैसा होता है, कौन से लक्षण किशोरावस्था के बच्चे के होते हैं, उनके मद्देनजर हम अपनी शिक्षण योजना बनाएंगे, गतिविधियों का संचालन करेंगे। यही तो है अंडरस्टैंडिंग द लर्नर। तो मिलेंगे हम लोग अगले सेशन में, और अगले सेशन में यहीं से आगे की मुद्दे की चर्चा यानी कि डेवलपमेंट और उसके प्रिंसिपल इत्यादि की चर्चा करेंगे और आगे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में अभी अंतर भी पढ़ेंगे। आज की श्रृंखला को यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है कि आपको खूब अच्छे से समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ। जैसा भी होगा आप अपने सकारात्मक पहल को, सकारात्मक विचार को कमेंट में जरूर करिएगा, वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा, सकारात्मक पहलू को जरूर ध्यान रखिएगा। और मिलेंगे फिर अगले टॉपिक के साथ हम डेवलपमेंट को लेकर के। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। Bye bye, take care.